इस विलाल में Poco F1 और साथ से रेड्मी के Note 7 Pro के अंदर Evolution X खा जो ओफिसल अपडेट आया है उसे यूज कर रहा हूँ इस वीडियो में इन दोनों रोम के बार में कंप्लेट डिटेल देने वाला हूँ कि कि मौर्निक से दोनों के यूज कर रहा हूँ है इस वीडियो को सुरू करते हैं दोनों के फीचर्स को एक्स्टोर तो सबसे पहले हम आ जाते हैं पोको F1 के बार्ट के सेटिक्स में जहां पर आप दिख पाओगे कि आपको यहां पे Android वर्जिन है जो 10 देखने को मिल रहा है इसमें भी आपको 55 का सिक्योर्टी पैस देखने को देखने को मिलता है यहां पर आपको जो स्लिवा का है और यहां पर पिकिशल का केनी लूज किया गया है यहां पर POCO का जो build है वो 24 का दिखाई देता है और यहां पर आपको Redmi Note 7 Pro का build 22 का देखने को मिल जाता है तोटेज यहां पर यह ओल्ड हो जाता है जब यह टेज लेटेश्ट आपको देखने को मिलता है यानि लेट अपडेट आया है आप यह भी कह सकते हो अगर यहां पर हम इसके extra customization पर आते हैं तो theming में जो पहले प्रॉलम आ रहाए थी उससे जो fix कर दिया गया तो आपको कोई भी दिखकर theming से रिगेट देखने को नहीं मिलेगा साथ-से अब HDR research प्रॉलम आ था उसे भी fix किया गया कि दोनों में के extravations लें इसलिए मैं आपको एक device पर बता रहा हूं तो यहां कर देख पाऊ है कि वोल्टी के कई सारे आइकन यहां पर दिये गए हैं तो आप जो जो भी फेवर्य आपका आइकन लगता है वह आप यूज कर सकते हो दो निट में अपको सेम तो शीम आइकन दिखने को मिल जाते हैं आप अपने लोसाइक ह natomiast जए सेर पर आपको युः श्याज दिया गया है यहांपे टाड़्य def daran घरक एड लिट और यहां पर आट की गई है जो कि देखने में काफे ज़रा अच्छा लगता है हाफड़ेट के अजर होई नॉर्मल से आपको कुस्टमाइशन गड़ा देखने को मिल जाते हैं इनिमेशन भी पहले से इंप्रूट किया गया है तो जो पहले आपको हलका फुल का लैट टैप का दिखता था वो आपको देखने को नहीं मिलता है साथ अजर दो सेटिंग्स और बगला इस चीजे इंप्रूट की गई है आपको ड्रैगन ड्रॉ अला जो आपको इसक्रीन शूट का फैसलेटी देखने को मिलता है और फुल स्क्रीन आप स्क्रीन भी किलिक कर सकते हो अगर आप यहाँ आप सेटिंग को इस तरह से ड्रो करोगे तब को लॉंगर इसकी सूट करने की फैसलेक्टिव मिल जाती है जो कि ऑक्सीजन ओए से जो लिया गया है तो इस तरह किया से आप जो क्लिक कर सकते हो Fingerprint का response दोनों में perfect लगाए तो मुझे Fingerprint में कोई जाधा दिखने को नहीं मिली है अगर वही पर display की बात करें दोनों डिवाइस में तो dark mode से लेटे timing एड़ कर दिया गया है जैसा कि Android 10 में बताया जाला थे कि हमें देखने को मिलने वाला features यह पहले ही हमें लेते हैं तो इस अट्यूमेटिक से ट्यूल करन सार्व काम करेगा लेकिन एक सबसे इंपोर्टेंट चीज यह है कि battery backup कैसी है तो guys मुझे इस Redmi Note 7 Pro के अंदर battery backup बहु जादा poor training को मिला है मैंने YouTube यूच किया है तो अच्छे तरिके से एक काम करता है तो अब Redmi Note 7 Pro के अंदर और साथ से आपको iPhone के अंदर wifi calling है जो यूज कर पाऊगे इनमें कोई प्रॉल्म देखने को नहीं मिलता है यहां पर को वीडियो कॉल fix मिलता है तो यहां पर टायट है fix आपको देखने को मिल जाता है बाकि वहाँ पर इसके untudu के बात करें तो यहां पर untudu का पास्ट का स्कोर है वह काफ़ी अच्छा है जबकि Note 7 Pro का 177 का स्कोर दिखाई देता है तो इस जगह पे मैं कहूं है कि जो स्कोर है वह है 337822 का है तो काफ़ अच्छा स्कोर है उन्टीट का जो कि गिमिक लिए सही है लेकिन टिस तरी बाटरी के प्रफॉमेंस है मैं कहूं है बाटरी के प्रफॉमेंस के वाइच आप गेमिंग ना करो तो ज्यादा बेटर है इस व आपको दिखने को मिल जाती है तो आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक करें और इसी तरह की रोम्स के लिव्यू चाहिए तो चानल को सब्सक्राइब और बिल आइकन को क्लिक करना बिलकुरी ना बुलें तो मिलते हैं रुडियो में तब तक लिए गाइच बाबाए